Hi guys, I'm Kranti Sambhav. Welcome to Times Drive Podcast. एक बार फिर से वीकली गपशप का टाइम जहां पे हम न्यूज़ रिव्यूज से अलग कुछ टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करते हैं। एंड you know कि आज के पॉडकास्ट में हम क्या बात करने वाले हैं। आपने थंबनेल देख लिया, हेडर देख लिया है। We are going to talk about the used car market. और जब used car लेने जाते हैं तो फिर कौन-कौन से ऐसे ज़रूरी स्टेप्स हैं जो ज़रूरी हैं, खासकर उन सभी दोस्तों के लिए जो कार्स के मैकेनिकल्स के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं जानते हैं और अपने भरोसेमंद mechanic को ढूंढ नहीं पाए हैं। और ऐसे में अगर वो फिर भी used car लेने जा रहे हैं और ख़ुद जांच करना चाहते हैं तो फिर कुछ एक ऐसे स्टेप्स ज़रूर हैं जिसके बारे में हम आज बात करेंगे। और ये मार्केट की अगर बात करें, हाल फिलहाल में कुछ सालों में काफ़ी ग्रो किया है। जो न्यू कार मार्केट है उसको ओवरटेक कर चुका है। आने वाले कुछ साल में हो सकता है कि डबल हो जाए। और हमने देखा है कि COVID के बाद एक एक्सेलरेशन आया है ग्रोथ में इस सेगमेंट में, because now we are looking at personal mobility एक नए तरीके से, एक कम्यूटर गाड़ी के तौर पर हम पॉइंट ए से पॉइंट बी पर जाने के लिए कुछ गाड़ियों को ख़रीदने की सोच रहे हैं। सो बहुत ही ऑब्जेक्टिव होकर गाड़ियों को ख़रीदने के डिसीजंस हो रहे हैं और यहाँ पे बहुत से लोग used cars की तरफ भी जा रहे हैं। लेकिन ये मार्केट नोटोरियस रहा है, खासकर इंडियन कंडीशन में, इंडियन मार्केट में, जहाँ पे ट्रेडिशनली देखें तो माल प्रैक्टिसेस काफ़ी रहे हैं इस सेगमेंट में। और इसी वजह से जो कॉमन बायर है, जिसे बहुत ज़्यादा गाड़ियों के बारे में नहीं पता है, वो थोड़ा डरता है used car और सेकेंड हैंड मार्केट से। और वो यहाँ के कल्चर का एक, एक साइकिल हो गया दरअसल, जो न सिर्फ बायर्स के जहन में हम देखते हैं बल्कि जो कस्टमर्स अपनी गाड़ी बेच भी रहे हैं वो भी कोशिश करते हैं कि जो कमियां हैं उसको बस डेंटिंग पेंटिंग करके वो उसको ठीक करें और गाड़ी निकाल दें। अनलाइक बाकी कई मार्केट्स में, जैसे इंटरेस्टिंगली अभी हाल में मैं यूएस में एक स्टोरी देख रहा था, यूएस की एक स्टोरी देख रहा था, जहाँ पे उन्होंने एग्जैक्ट नंबर बताया था कि कितनी गाड़ियों के जो ओडोमीटर्स हैं उनकी रीडिंग को पलटा गया है। ये एक रिपोर्ट था। और यहाँ अगर मैं बात करूँ बहुत से कॉमन बायर्स के साथ, तो फिर उनके दिमाग में तो ये पहले से ही होता है कि हाँ ओडोमीटर के साथ तो छेड़छाड़ की गई ही होगी और ये वो निश्चिंत होते हैं। सो ये थोड़ा सा कल्चर है जिसे चेंज करने में वक्त लगेगा, लेकिन बहुत ज़रूरी है सो that जो ट्रस्टवर्दीनेस है पुरानी गाड़ियों के used cars को लेकर वो थोड़ा बढ़े। तो इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, अब इस वीडियो में अलग-अलग हम पॉइंट्स लेकर आए हैं। जैसा हमने बताया कि इन केस आपके पास वैसे दोस्त नहीं है, वैसे mechanic नहीं है जिनके ऊपर भरोसा करके आप उनको साथ में लेकर जा सकें used car मार्केट में परखने के लिए, तो फिर कुछ एक स्टेप्स ऐसे हैं जो आप खुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी वो आप ज़रूर लागू कीजिए जब आप used car लेने के लिए जा रहे हैं।
पहली चीज करते हैं हम बात डिसीजन की। अब कहेंगे आप डिसाइड तो मैंने कर लिया, यूज कार लेनी है, लेकिन डिसीजन खासकर यूज कार के मामले में और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। क्यों? क्योंकि जब हम देखें कि नई गाड़ी खरीदनी है एक ख़ास बजट में, तो ही मामला जो पैराडॉक्स ऑफ चॉइसेस या you know options कहते हैं, इतना ज़्यादा मामला कंफ्यूजिंग हो जाता है। और जब मामला यूज़ कार में आता है तो आपके पास बजट जो होता है वो कम होता है, लेकिन इसमें बहुत अलग-अलग तरह की गाड़ियां आने लगती हैं, तो कंफ्यूजन तो होगा ही। इसके अलावा आपको क्या डिसाइड करना है, बजट तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि कितने बजट में आपको गाड़ी खरीदना है। उस बजट में आप ये भी ध्यान रखें कि जस्ट इन केस आप पुरानी गाड़ी ले रहे हैं, कुछ एक चेंजेस उसमें, कुछ एक मॉडिफिकेशन या कुछ एक you know maintenance का खर्चा लगेगा, तो वो भी आप ध्यान में रखिए कि वो आपने बजट में इंक्लूड किया है। दूसरी चीज़ ये ज़रूर देखिए कि ज़रूरत क्या है आपकी, आपकी डेली जो रनिंग है वो क्या है, फैमिली की ज़रूरत जो है वो क्या है, बॉडी टाइप आप किस तरह की चाह रहे हैं। इसके अलावा आप ये भी सोचना पड़ेगा आपको कि कहाँ से आप खरीदना चाह रहे हैं। आप किसी जान पहचान वाले रिश्तेदार से, दोस्त से ले रहे हैं, प्राइवेट इंडिविजुअल से ले रहे हैं, जिसमें बहुत सारे वेबसाइट्स आजकल आपके मदद कर रहे हैं। इसके इसके अलावा सेकेंड हैंड कार डीलर के पास जा रहे हैं आप, या फिर जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में बहुत सारे जो कार कंपनीज खुद सेकेंड हैंड या यूज कार मार्केट में आ गई हैं, उनसे आप गाड़ी लेने के लिए जा रहे हैं। तो ये सब आपको डिसाइड करना पड़ेगा, उसी हिसाब से आगे के स्टेप्स भी आपके गाइड होंगे। लेकिन यहाँ पर मैं आगे जाके ये भी बताऊंगा कि कौन से सोर्स से ज़्यादा बेहतर होगा गाड़ी लेना, किसके प्रोज क्या है, किसके कॉन्स क्या है, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। लेकिन अब अगले स्टेप पे जाते हैं और वो है चेकलिस्ट, यानी आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चेक करने हैं उसके बारे में ध्यान से आप सुनिए। आ, उनकी आरसी, गाड़ी के पेपर्स, इंश्योरेंस के पेपर्स, सर्विस रिकॉर्ड अगर निकलवा सकें वो सारा आप निकलवा के देखें। और इसके अलावा आप ये भी चेक करें कि जो ओनर है, जो आपको बेच रहा है या जिसके भी नाम पे आपको गाड़ी बेची जा रही है, उसके डॉक्यूमेंट सही हैं या नहीं, कहीं चोरी की गाड़ी तो आपको नहीं बेची जा रही है। तो पेपर्स चेक करना बहुत ज़रूरी है, उससे आपको इंश्योरेंस के बारे में और मेंटेनेंस के बारे में तो पता चलेगा ही, गाड़ी कितनी सर्विसिंग, किस तरह की सर्विसिंग हुई है उसके बारे में पता चलेगा। प्लस जो भी डॉक्यूमेंट्स के ऊपर नंबर है वो गाड़ी के चासी या विन नंबर, जहां भी आपको नंबर्स दिख रहे हैं उनके साथ मैच कीजिए, जिससे कि आपको पता चले कि जो पेपर्स पे है वही गाड़ी आपको दी जा रही है। अब चेकलिस्ट के बाद चेकआउट, चेकआउट में एक्सटीरियर पहले, और वहां पे ऑब्वियस चीज आप कहेंगे, आपको पता ही है, सबको पता है, डेंट चेक करना है आपको। और उसके लिए एक तो जो टिप होती है वो ये कि कलर डिफरेंस आपको पता चल जाता है कि अगर गाड़ी एक्सीडेंटल है, उसके ऊपर से पेंट कराया गया है, तो आमतौर पर जो कलर डिफरेंस है, शेड हल्का सा वो आपको पता चल जाता है। लेकिन उसके लिए एक और टिप है, प्लीज़ दिन के वक्त जाइए, नेचुरल लाइट में, प्रॉपर रोशनी में आप गाड़ी को चेक कीजिए, सो दैट ये डिफरेंस आपको पता भी चले। इसके अलावा देखिए कि पेंट जॉब किस तरह का है, कोई पार्ट बदला गया है, कोई बड़ा हिस्सा बदला गया है या नहीं बदला गया है, उसे आप बार्गेन बेहतर कर सकते हैं। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, रस्ट ढूंढिए, कहीं जंग तो नहीं लगी गाड़ी के किसी हिस्से में। खोल खोल के अच्छे से, बिल्कुल चिंता मत कीजिए, आप पैसे दे रहे हैं तो शर्माइए मत, उसके अलग अलग हिस्से में जाके चेक कीजिए कहीं जंग तो नहीं लगा, क्योंकि अगर वो है मामला तो फिर बहुत ही नुकसान का सौदा साबित हो सकता है। और इसके अलावा I know obvious चीज़ है, लेकिन इलेक्ट्रिक के जो भी सेटिंग्स है, वायरिंग्स है, सब प्रॉपरली चेक कीजिए, कहीं किसी चूहे ने उसे कुतर ना दिया हो या फिर कुछ और प्रॉब्लम ना हो। So please take care of that. और अब चेकआउट में चलते हैं एक्सटीरियर से इंटीरियर। यहाँ पे सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि आप कोशिश कीजिए दिन की शुरुआत में या गाड़ी जब ठंडी हो काफी देर से तब आप उसे स्टार्ट करें, यानी कोल्ड स्टार्ट करके चेक करें कि गाड़ी के इंजन का स्वास्थ्य कैसा है। इसके अलावा ये भी कि बैटरी का स्वास्थ्य कैसा है, क्योंकि वो भी एक अलग खर्चा होगा। प्लस वो आवाज़ भी आपको बताएगी कि किस तरह से गाड़ी के इंजन का हेल्थ है। जो एग्जॉस्ट से निकलने वाला धुआं है वो तो बहुत ज़्यादा वाइटिश नहीं लग रहा है, वो तो बहुत ज़्यादा अनहेल्दी नहीं लग रहा है, बहुत ज़्यादा धुआं तो नहीं निकल रहा है। So you can take a look at that as well. वो भी बताएगा कि इंजन का जो हेल्थ है वो दरअसल कैसा है। इसके अलावा जो इंस्ट्रूमेंटेशन है उसमें सिग्नल साइंस पढ़िए। जो नई गाड़ी है उसी में भी जब वार्निंग लाइट आ जाते हैं तो उसी को ठीक करना मैकेनिक्स के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल काम होता है। पुरानी गाड़ी में अगर आपको पहले से वो दिख रहा है फिर तो भाई तौबा तौबा, वहाँ पर आप कोशिश कीजिए कि इस तरह की गाड़ी से थोड़ा सा दूर ही रहें कि किस तरह का वहाँ पर वार्निंग लाइट आ रहा है और वो आप उसे ठीक करने में आपको ज़्यादा मुश्किल तो नहीं होगी। फिर आप इंजन ऑयल को भी चेक कीजिए, वहाँ पर इंजन ऑयल की जो हेल्थ है कितना डार्क है, कितना काला है, कितना गंदा है, वो भी बताएगा कि इंजन का हेल्थ दरअसल कैसा है। फिर गाड़ी अगर कुछ देर स्टार्ट है तो फिर नीचे भी नजर दौड़ाइए, कहीं कुछ लीकेज तो आपको नजर नहीं आ रहा है। तो ये बेसिक चीज है जब गाड़ी स्टार्ट है लेकिन स्टेशनरी है। अब नेक्स्ट जब आप चेकआउट करेंगे रनिंग कंडीशन में यानी test drive. So let's go for test drive. वहां पर क्या करना है, वहां पर जितनी आप वैरायटी कर सकते हैं। I am not saying कि फास्ट एंड फ्यूरियस की तरह गाड़ी को भगा दीजिए, एकदम तोड़ दीजिए, क्योंकि आपकी गाड़ी नहीं है। आपको बस ये करना है कि आपकी डेली रन जो है उस हिसाब से गाड़ी फिट बैठती है या नहीं। तो कोशिश कीजिए कि अपने डेली ड्राइविंग को सिमुलेट करें, जिस तरह से हम चलाते हैं, स्लो चलाते हैं, फास्ट चलाते हैं, गली में चलाते हैं, मेन रोड के ऊपर चलाते हैं, या फिर स्पीड ब्रेकर्स के ऊपर गाड़ी को झटका लगता है, वहाँ से तेज़ी, वहाँ से धीरे, इन सभी अलग अलग वैरायटी में आप चेक कीजिए। इंजन में आवाज़ तो नहीं आ रही कुछ अटपटी सी, गाड़ी के अलग अलग बॉडी पार्ट्स से तो अलग से आवाज़ नहीं आ रही जिसको ठीक कर रहे हैं की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी, सस्पेंशन से तो कोई आवाज़ नहीं आ रही जब आप उसे स्पीड ब्रेकर से झटके से निकाल रहे हैं तो वहाँ पर भी आपको अलग से खर्चा लग जाएगा अगर आप वो कर रहे हैं। इसके अलावा आप एक्सीलेटर, ब्रेक और जो क्लच है उन सबको दबा दबा के आप देखिए कि वहाँ से किस तरह की आवाज़ें आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। गियर शिफ्ट कर रहे हैं तो वहाँ पर गियर का मामला अटकता हुआ तो नज़र नहीं आ रहा। तो ये सारी चीज़ आप ड्राइविंग के दौरान ज़रूर महसूस कीजिए। इसके अलावा स्टीयरिंग हल्का सा छोड़ के फ्री रख के देखिए गाड़ी कहीं इधर उधर भाग तो नहीं रही है, उससे टायर्स का हेल्थ या अलाइनमेंट के बारे में भी आपको पता चलेगा। तो ये सभी आप ज़रूर चेक कीजिए वाइल यू ड्राइविंग दिस. और इसके अलावा जो एक्सेलरेशन है वो कितना स्मूथ है, वहां पे तो गाड़ी हिचकोले नहीं खा रही है, तो वो भी आप ध्यान दीजिए कि यहाँ पे जितना कहा जा रहा है उससे कहीं ज़्यादा पुरानी गाड़ी तो आपको फील के हिसाब से नहीं लग रही है। तो प्लीज़ बचिए अगर ऐसा लग रहा है कि ऊपर से तो बहुत ही चमकीला मामला लग रहा है और अंदर से उतना नहीं, तो फिर अवॉइड। इसके अलावा बार्गेन तो ज़रूर कीजिए। ये सारी जो चेकअप की बात है वो तभी की बात है जब आप पता कर लेंगे कि हाँ क्या कमियां हैं, क्या खामियां हैं, क्या खूबियां हैं, और उस हिसाब से आप बार्गेन कर सकते हैं। प्लीज़ बार्गेन कीजिए, क्योंकि ये मामला जो है इवन न्यू कार्स में आज की डेट में मैं सजेस्ट करता हूं सभी अपने दोस्तों को कि आप बार्गेन कीजिए। यूज कार में तो पक्का आप कर सकते हैं और वो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी रहा है। तो वहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान से बार्गेन करना होगा, जिसके लिए एक शर्त तो ये है कि आप दो तीन जगह से बात करें, दो तीन डीलर से बात करें, दो तीन लोगों से बात करें, जिससे कि आपको जो बेस्ट प्राइस मिल रही है या बेस्ट प्राइस में गाड़ी मिल रही है वो आप चूज करें। किसी एक के ऊपर आप डिपेंड ना करें, किसी एक की बात के ऊपर पूरी तरह से भरोसा ना करें। और इसके अलावा जो थंब रूल मेरे हिसाब से है वो अगर आप डाउट में हैं, किसी चीज़ को लेकर डाउट लग रहा है, तो आप उस डील से दूर ही हो जाइए, क्योंकि जैसे मैंने कहा आप you know mental peace के लिए ले रहे हैं गाड़ी और उसको लेने के बाद अगर आप मुश्किल में पड़ जाएं, देयर इज़ नो पॉइंट कि उतनी मेहनत आप करें। इससे बढ़िया आप दूसरी गाड़ी की तरफ जा सकते हैं, अवेलेबल होंगे ऑप्शन। अब पॉइंट ये है कि कौन सी गाड़ियों को अवॉइड करना चाहिए जो मुझे लगता है। एक तो ये कि जो डिसकंटिन्यूड हो गई गाड़ी, कोशिश कीजिए वो ना लें। पार्ट पुर्जे की दिक्कत आपको आज नहीं तो कल हो सकती है। जो मौजूदा गाड़ियां हैं उसी के बारे में कई बार हो जाता है कि पार्ट पुर्जे मिलने में देरी होती है, जो डिसकंटिन्यू हो गई उसके बारे में तो माशाल्लाह। दूसरी चीज़ ये कि आप उस ब्रांड की तरफ जाइए जिसका नेटवर्क आपके घर के आसपास हो, आपके शहर में अच्छा हो, तो कोशिश कीजिए उस ब्रांड के लेने की। प्लस ध्यान से मेंटेनेंस का जो कैलकुलेशन है वो कीजिए, क्योंकि केवल यूज़ कार खरीदना ही मेंटेनेंस नहीं है, उसके बाद उसकी रनिंग कॉस्ट, इंश्योरेंस कॉस्ट, ये भी आपको ध्यान से देखनी होगी। तो वो आप जिसका ज़्यादा होगा मेंटेनेंस कॉस्ट वो अवॉइड कीजिए। हैवीली मॉडिफाइड जो गाड़ियां हैं उसको भी अवॉइड कीजिए, क्योंकि कई बार वो गाड़ी के स्ट्रक्चर में भी प्रॉब्लम होता है, ड्राइविंग डायनेमिक्स में भी प्रॉब्लम हो सकता है, प्लस पेपर वर्क में भी प्रॉब्लम हो सकता है, तो अवॉइड those as well, जैसा मुझे लगता है। और अब बात करते हैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स की, जो कुछ तो मैंने भी एक्सपीरियंस किया था और कुछ एक मैंने अलग अलग जगह से इकट्ठा किया आपके लिए।
जिसमें से एक ट्रिक जो ये था कि आप जब सरफेस को देख रहे होते हैं, कई बार हमारी नंगी आंखों से आप ठीक से सरफेस को परख नहीं पाते हैं कि अनइवन है या नहीं, उसके अंदर पेंटिंग का अलग से जॉब हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे हाथ से आप उसको सहलाइए, समझिए, व्हेन यू फील इट, आपको हल्का सा भी अगर डेंट महसूस होगा, माइक्रो डेंट्स भी, तो हाथों में महसूस हो जाता है जब आप ये ट्राई करते हैं। तो ट्राई एंड डू दैट. दूसरा मैंने बता ही दिया था कि दिन के वक्त रोशनी में, फुल रोशनी में आप उस गाड़ी को चेक करने के लिए जाएं। तीसरा ये कि जब ड्राइव कर रहे हैं तो आप अपना वक्त लीजिए, आप जितना वक्त लेना चाहते हैं, जितना ले सकते हैं, ऐसा नहीं कि तीन दिन के लिए लेके निकल गए, बट जितना आप ले सकते हैं प्लीज़ वक्त उसके ऊपर गुजारिए जिससे कि पता चले। चौथी बात वो कि आप गाड़ी जब ठंडी हो तब स्टार्ट करने की कोशिश कीजिए, जिससे कि समझ में आए कि हाँ उसका हेल्थ कैसा है। इसके अलावा ओडोमीटर के रीडिंग के ऊपर अगर आपको शक हो तो फिर कुछ एक चीज़ें आप ज़रूर देखिए, जैसे gear shift knob, accelerator, brake, clutch pedal और टायर्स। अब यहाँ पे आप आमतौर पर देखेंगे जो कि जिसके बारे में हम बात कर रहे थे कि जो प्रैक्टिस है, अब तो बहुत सारे ऐसे गैजेट्स बहुत ही ईजिली अवेलेबल हो गए हैं जिससे कि रीडिंग जो है वो अल्टर की जा सकती है। तो यहाँ पे अगर कहा जा रहा है कि रीडिंग बहुत कम है और वहाँ पे आप देख रहे हैं गियर शिफ्ट का जो नॉब है बिल्कुल घिसा हुआ नज़र आ रहा है, एक्सेलेरेटर घिसा हुआ नज़र आ रहा है और you know brake pedal भी आपको घिसे हुए नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा टायर्स अगर आप देखें तो टायर्स भी बिल्कुल या तो घिसे हुए हैं या बिल्कुल नए हैं और वहाँ पे जो रीडिंग के साथ वो मैच नहीं कर रहा है, तो प्लीज़ अवॉइड दैट. वहाँ पे आप ये समझ सकते हैं कि भाई जो बताया जा रहा है रीडिंग जितने हज़ार किलोमीटर चली है उससे कहीं ज़्यादा घिसी हुई हालत में ये सब चीज़ें हैं, ये सब एस्पेक्ट हैं जो हम आमतौर पर यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे आप अवॉइड कीजिए। इसका मतलब रीडिंग में कुछ तो कुछ गड़बड़ है। टायर्स के हेल्थ से भी जैसे मैंने बताया कि कितने हज़ार किलोमीटर गाड़ी चली है उस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। आमतौर पर हम पचास साठ हज़ार किलोमीटर तक इंडियन टायर्स को यूज़ होते हुए देखते हैं और ऐसे में वो आपको जो माइलेज है उसे मैच करता हुआ दिखता है कि नहीं, वो आप ज़रूर ध्यान से देखिए। और अब वो एस्पेक्ट जिसके बारे में मैंने शुरू में कहा था कि प्रोज एंड कॉन्स क्या हो सकते हैं, किस सोर्स से लेना यूज कार जो है वो बेहतर होगा। और मैं उस मामले में थोड़ा सा ओल्ड स्कूल हूँ, तो सबसे पहले तो आप ढूंढिए उनको जो आपके जान पहचान के दोस्त हों, रिश्तेदार हों, जिनके बारे में आपको पता है कि उनकी ड्राइविंग स्टाइल अच्छी है, गाड़ियों को वो इज्जत से प्यार से रखते हैं और बहुत सारे ड्राइवर्स उन्होंने नहीं बदले हैं, बहुत सारे फैमिली मेम्बर्स ने गाड़ी को नहीं चलाया है, तो वो उस हिसाब की गाड़ी अगर मिले तो आई थिंक वो बेस्ट डील आपको मिलती है। दूसरे वो इंडिविजुअल सेलर्स जिनसे कई वेबसाइट्स आपको कनेक्ट कराते हैं और वहाँ पे आप देखें कि जो जेन्युइन सेलर हो उनके साथ आप कनेक्ट करके वहाँ जो भी टिप्स और ट्रिक्स हमने बताया है उस हिसाब से गाड़ी सेलेक्ट अगर आप करें तो एक दूसरा सेकेंड बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। क्योंकि जब आप सेकेंड हैंड कार डीलर्स के पास जाते हैं तो वहां पे आपको बहुत तैयारी के साथ जाना पड़ता है, क्योंकि उनका काम ही दिन रात ढेर सारी गाड़ियां बेचने का होता है और वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो शायद नज़रअंदाज हो जाती हैं और वो शायद आप न पकड़ पाएँ अगर बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट ना है तो। तो यहाँ पर इसी वजह से कहा है ये सेकंड नंबर पर मेरी चॉइस होगी। थर्ड नंबर पर आई वुड से कि जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में जो कई सारे कार मैन्युफैक्चरर्स ने सेकेंड हैंड जो सर्विसेज शुरू किए हैं वहाँ पे जाके आप ले सकते हैं।
कॉन्स में यही कहूँगा, प्रोज में तो ये है कि उसमें आपको सर्विस वारंटी कुछ मिल जाएगी, थोड़ी सी यू नो आंसरेबिलिटी मिलेगी, थोड़ी रिलायबिलिटी मिलेगी, कुछ एक चेकलिस्ट जो होगा उनका ठोस होगा। इसके अलावा कॉन्स में मैं यही कहूँगा कि थोड़े से प्राइस आपको वहाँ पर ज़्यादा देना पड़ सकता है, जैसा कि उन सर्विसेज के लिए लिया जाता है। और नहीं तो फिर अगर कोई बहुत ही भरोसे का ही सेकेंड हैंड कार डीलर हो जो आपकी पकड़ में हो, वहीं पर आप उसी के पास जाइए। तो गाइस, यूज कार्स को लेकर ये कुछ प्रैक्टिकल जो काम की बातें थी वो हम इकट्ठा करके लाए थे आपके लिए। I hope you like it. और जैसे मैंने शुरू में कहा था, in case you have experienced some of this कि आपने यूज़ कर लिया और एक्सपीरियंस आपका ख़राब रहा, तो फिर प्लीज़ शेयर कीजिए क्या कुछ प्रिकॉशंस हमारे दोस्तों को हमें लेने चाहिए। फिलहाल हमारे यूट्यूब चैनल को तो आप सब्सक्राइब कीजिए Times Drive के। हमारा वेबसाइट है Times Drive डॉट इन, वहाँ पर सारे न्यूज़ व्यूज़ रिव्यूज़ आपको मिलेंगे और सोशल मीडिया पर सारे हैंडल्स पर तो हमें फॉलो कीजिए। फिलहाल बाय तथा बाय।